Hello and welcome friends. कई बार प्रैक्टिकल एग्जाम जब होता है क्लास ट्वेल्थ का, तो एग्जामर बड़े छोटे से सवाल पूछ जाते हैं और वो सवाल क्या होते हैं आइए समझने की कोशिश करते हैं। जैसे Qbasic, Qbasic जो है बेसिक का एक अपग्रेडेड वर्जन है और उसी के बारे में सवाल पूछ लिया जाता है। क्विक बेसिक जिसे पूरा बोलते हैं, beginners all purpose symbolic instruction code, basic का फुल फॉर्म होता है, Qbasic का मतलब होता है क्विक, क्यू से क्विक हो जाएगा और बाकी फुल फॉर्म तो यही रहेगा, ठीक है ना। तो आ, इसके बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं एक बार। क्वेश्चन पूछा जाए तो कैसे जवाब देना, कैसे कमांड एग्जीक्यूट होगा, कमांड कैसे एग्जीक्यूट होगा उसको देखते हैं। जैसे मान लीजिए Qbasic ओपन किया, आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं, डायरेक्ट गूगल पे जाइएगा और Qbasic वहां पे लिखिएगा Q Q sixty four, Q basic sixty four लिखिएगा, आ जाएगा ये, और उसको डाउनलोड कर लीजिएगा और एक्सट्रैक्ट कर लीजिएगा, फिर आप यूज कर पाएंगे, ठीक है। आप बोलेंगे तो मैं डाउनलोड कैसे करना है वो भी बता दूंगा। यहाँ पे कमांड क्या लिखना है, जैसे मान लीजिए स्क्रीन को क्लियर करना है तो सी एल एस लिखेंगे, क्या लिखेंगे, सी एल एस। लेकिन फिलहाल स्क्रीन को क्लियर नहीं करना, आपको ये बताना चाहता हूं कि कोई भी कमांड इस पे टाइप करेंगे कैसे टाइप होगा। यहाँ पे जैसे मान लीजिए प्रिंट करवा रहा हूं, आपने प्रिंट फंक्शन को यूज किया होगा Python में, ठीक है ना, प्रिंट एफ यूज किया होगा C language में, ठीक है, C in C out use किया होगा C प्लस प्लस में, Java में system dot out dot print L N use किया होगा, इसी तरीके से कॉटलिन में भी कुछ यूज किया होगा। तो ये बड़ा ही सिंपल है, साधारण सा लैंग्वेज है। और यहाँ पे डबल कोट्स को ओपन कर लेंगे और इसमें क्या लिखना है, लिखेंगे I am an Indian. ये मैं पूरा लिख देता हूं, इतना बड़ा सा स्ट्रिंग लिख देता हूं पूरा, ठीक है ना। और यहां से क्या करना है आपको, सिर्फ एफ फाइव शॉर्टकट की क्या प्रेस करनी है, एफ फाइव। आप यहां से भी जा सकते हैं, रन जो दिया हुआ है ना, यहां से भी जा सकते हैं। मैं एफ फाइव प्रेस करता हूं तो ये थोड़ा सा टाइम लेता है, देख रहे हैं, ये थोड़ा सा टाइम लेगा। और ये देखिए नीचे लिखा हुआ आ रहा है स्टार्टिंग प्रोग्राम, देख रहे हैं, तो ये स्टार्टिंग प्रोग्राम लिखा हुआ आएगा। और इसके बाद क्या करना है, ये देखिए I am an Indian, ये जो है प्रिंट होकर आ रहा है, देख सकते हैं ना, ये जो मैंने लिखा है वही चीज प्रिंट होकर आ रही है। I hope की चीजें क्लियर हुई होंगी आपको कि ये कमांड कैसे एग्जीक्यूट होंगे, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं, कुछ और इसमें कमांड चला करके देखते हैं। और यहां पर अब क्या करूंगा, यहां पर हम एक कमांड टाइप करेंगे, ठीक है। कमांड क्या होगा, कमांड होगा इनपुट। तो यहां पे इनपुट कमांड मैं दे देता हूं, इनपुट दे दिया। यहां पे टाइप करूंगा डबल कोट्स में enter the marks, enter the marks of computer, computer लिख दिया इस तरीके से। और ये लिखने के बाद डबल कोट्स को क्लोज कर देना है सिंपली, ठीक है ना। और क्लोज करने के बाद क्या करना है, यहां पे लगाना है सेमीकोलन, यहां पे कंप्यूटर लिख देते हैं, computer C O M capital कर देते हैं यहां से C O M P U T E R. तो आप देखेंगे कि यहां पे कंप्यूटर मैंने लिख दिया है, ठीक है ना। और अगर मैं इसको यहां से चलाता हूं, एफ फाइव करता हूं, तो देखिए यहां पर ये प्रोग्राम चलेगा और यहां पे enter the marks of computer ये प्रिंट हो जाएगा, ठीक है ना।
तो यहाँ पर देख सकते हैं ये प्रोग्राम चलने वाला है, ध्यान से देखिएगा। तो यहाँ पे लिख रहा है enter the marks of computer, देख रहे हैं यहाँ पे क्वेश्चन मार्क, तो यहाँ पे मार्क्स आप एंटर कर सकते हैं। यहाँ पे सिक्सटी सिक्स एंटर किया तो यहाँ पे इस तरीके से ये एंटर कर सकते हैं, समझ रहे हैं बात को। तो ऐसे ही ऐड भी कर सकते हैं आप, ऐड भी कर सकते हैं इजीली, ठीक है ना। तो अगर आपसे पूछा जाए ये सब तो ये सब आसानी से बता सकते हैं आप, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है ना। आगे और भी वीडियोस लेके आता रहूंगा इस पे, ठीक है। आ, कुछ वीडियो बना दूंगा ताकि अगर आपसे प्रैक्टिकल वाइवा में पूछा जाता है या फिर प्रैक्टिकल में पूछ लिया जाता है ट्वेल्थ में, तो आपको कहीं से कोई दिक्कत ना होने पाए, ठीक है ना। तो उम्मीद करता हूं बात समझ में आ रही होगी।